आजमनगर परखंड शेत्र के केलाबारी पंचायत इस्थित बांध टोला में अवस्थित आंगनबारी केंद्र संख्या 235 के सेविका द्वारा छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों को पढ़ाने में ओन्यमीतिता बरती जा रही है वही कुछ ग्रामिनों से सुना गया तो कहा कि इस आंगनबारी केंद्र ना तो सही ढंग से पढ़ाई होती है ना ही बच्चों के पोशाहार मीनू की हिसाब दी जाती है और ना ही बच्चों को खेलने वाले सामगणी दी जाती है यह सब बात कहने पर सेविका आग बवूला ह हो जाती है वहीं देखा गया कि बच्चे 20 की संख्या में थी लेकिन सेविका के द्वारा बच्चों के अटेंडेंश शीट पर लगबग 25 से 30 की अटेंडेंश शीट बनाई गयी थी वहीं साइका के भड़ी जुबान से सुना जाए तो कहा कि साइका का कहना है कि आंगनबा पर्योजना के धच्यां उर्ती देखी जा रही है सुत्रों के मुताबिक यह भी जाना गया कि सेविका का यही हाल शुरू से ही है जिसको लेकर कई बार समझाने बुजाने का काम भी किया गया लेकिन आज तक सेविका अपनी बदहाली से बाद नहीं आ रही है जिससे ग्रा नामांकित बच्चे कितने हैं आपके हां कि एमडियम में क्या बन वाया है कि पुलाव किस टाइब से पुलाव बनना चाहिए कि क्या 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 नहीं दिये हैं आलो को ही हरा सब्जी बोला जाता है कि कहां है कहां है टूटा हुआ और जो अभी आपके इहां है दिखाईये जरा है तो टूट गिया है ने कोटल टूट गिया है अब यह आपका केंदर संख यह कितना है केंदर कोड़ कौन परखंड में है आप कौन पंचाहित है क्यों नहीं बनाए है आपके आपने अभीत तक अभी कितने समय हो रहे है अभीत बच्चे का क्यों नहीं बनाए है चुट्टी कितने बज़े दिजिए आपने अभी तक बच्चे का अटेंडेंस नहीं बनाए है क्यों नहीं बनाए है जितना